Hello student, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया भाई। आज के लिए सॉरी, आपका थोड़ा सा टेक्निकल ग्लिच होने के कारण बच्चा क्लास आपकी लाइव नहीं हो पा रही थी। देखो सिंपल सी बात है, यदि इवेंट लगा हुआ है तो कोई ना कोई टेक्निकल ग्लिच ही रहा होगा जिस वजह से आपकी क्लास लाइव नहीं हो पाएगी, बट क्लास आपकी पूरी रहेगी। ओके, हम लोग इसको आपका कंटिन्यू रखेंगे। जितने भी क्वेश्चन कवर हो सकते हैं उतने क्वेश्चन हम लोग आज की क्लास में आपका कवर करेंगे, बट उससे पहले सारे बच्चे एक बार क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आपको पता है जो भी बच्चे नए आए हैं इस तरह की डेली क्लासेस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और आप लोग बच्चा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो मेरे नाम के साथ में लिंक है वहीं से आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। ओके, चलिए आज की क्लास का आपका पहला क्वेश्चन क्या है कि लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म प्लांट इनमें से कौन सा है? बताइए इनमें से कौन सा प्लांट सबसे बड़ा है? लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म प्लांट इनमें से कौन सा है? बताइए, लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म प्लांट इनमें से कौन सा है? चलिए अभी क्लास आपकी लाइव हो चुकी है, डोंट वरी बेटा, कोई टेंशन नहीं लेनी है, क्लास आपकी पूरी ही होगी। देखो जिम्नोस्पर्म, यदि मैं आपसे बात करूं फैनरोगैमस, यदि मैं आपसे प्लांट किंगडम की बात करूं तो हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। एक होता है आपका क्रिप्टोगैमस, दूसरा होता है फैनरोगैमस। फैनरोगैमस में ही आपके एंजियोस्पर्म एंड जिम्नोस्पर्म आते हैं। एंजियोस्पर्म यानी कि जिनके बीज के ऊपर कवरिंग होती है, और जिम्नोस्पर्म जिनके बीज के ऊपर कोई कवरिंग नहीं होती। जैसे कि आम, आम आपका किस में आता है? आम आपका एंजियोस्पर्म में आता है। क्यों आता है? क्योंकि उसकी जो गुठली होती है, जो बीज होता है, उसके ऊपर कवरिंग होती है, लेकिन ये आपका जिम्नोस्पर्म में आता है। ओके, तो यहाँ पर बच्चा जो आपका रेडवुड होता है, इनमें से सबसे बड़ा कौन सा है? आपका रेडवुड का पौधा है, यानी कि जो आपका लाल चंदन की जो लकड़ी होती है उसका जो पौधा है वो आपका सबसे बड़ा होता है, ठीक है, और ये आपका जिम्नोस्पर्म में आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which is dicot plant, which is dicot plant, बताइए विच इज डाइकोट प्लांट, निम्न में से कौन सा द्विबीजी पादप है? निम्न में से कौन सा आपका डाइकोट प्लांट है?
अभी आपका लाइव है ना भाई क्लास, ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके होगा। डायकोट, डायकोट का मतलब है कि जिसमें, जिसके बीज जो होता है, जो जिसका आपका बीज होता है, यदि वो आपका दो पार्ट में डिवाइड हो जाए, है ना, डायकोट का मतलब जो यदि आपका दो पार्ट में डिवाइड हो जाए तो वो आपके किसमें इंक्लूड होते हैं, डायकोट प्लांट में इंक्लूड होते हैं। चलिए जी, निम्न में से पुष्प का, यानी कि आपके प्लांट के अंदर पुष्प का नर जननांग भाग कौन सा है? Which one of the male reproductive part of flower, which one of the male reproductive part of flower, <clears throat> बताइए। मेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट, देखो पेटल्स आपके भाई सारे ही फ्लावर्स में कॉमन होती हैं। पेटल्स पंखुड़ियां क्यों होती हैं फ्लावर में? क्योंकि पंखुड़ियों का काम होता है कि ये कीड़े मकोड़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती हैं। मैम कीड़े मकोड़ों को अट्रैक्ट करने से प्लांट का क्या फायदा होता है? प्लांट का फायदा होता है फर्टिलाइजेशन में, क्योंकि पोलन ग्रेन्स जो होते हैं उनको हमें पहुंचाना होता है आपके बेसिकली ओवरी तक। पोलन ग्रेन्स जो है ये आपके मेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट है और जो आपका बेसिकली ओवरी है वो फीमेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट है। तो हमें फर्टिलाइजेशन के लिए पोलन ग्रेन को ओवरी तक पहुंचाना होता है, जिसका माध्यम आपका हवा, पानी और कीड़े मकोड़े होते हैं, ठीक है। और उन कीड़े मकोड़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने का काम किसका होता है? पेटल्स का होता है, पंखुड़ियों का होता है। Smell in fruit is due to, बताइए फलों में खुशबू का कारण इनमें से कौन सा कंपाउंड हो सकता है? फलों, अ, फूलों में, सॉरी, फूलों में खुशबू का कारण इनमें से, अच्छा फल ही पूछा है, सॉरी भाई फल ही पूछा है यहाँ पर। फलों में खुशबू का कारण, कुछ फल जो होते हैं आपने देखा होगा अच्छी एक स्मेल आती है, तो ईस्टर, ठीक है, ईस्टर जो है इसका आपका एक कारण हो सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Example of false fruit, example of false fruit, इनमें से कौन सा आपका असत्य फल का एक उदाहरण है? अब आपको यहाँ पर यह समझना जरूरी है कि सत्य फल और असत्य फल क्या होते हैं, यानी ट्रू और फॉल्स फ्रूट क्या होते हैं। ट्रू फ्रूट्स आपके वो फ्रूट होते हैं यदि आपके पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन जो आपके मेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट है, यानी कि यदि आपके पोलन ग्रेन फीमेल की ओवरी के साथ में रिएक्ट करें और यहां से जो आपका फ्रूट तैयार होगा, ये जो आपका फ्रूट होगा ये आपका ट्रू फ्रूट होगा, ठीक है, ये क्या होगा बच्चा आपका ट्रू फ्रूट होगा। लेकिन आपके पोलन ग्रेन, आपके पोलन ग्रेन यदि ओवरी के अलावा एस्टिग्मा, स्टाइल या किसी और अदर पार्ट से आपका, या ओव्यूल किसी भी, मतलब ओवरी को छोड़कर किसी भी और दूसरे पार्ट से रिएक्ट करते हैं और वहां से जो आपका फ्रूट तैयार होता है, वहां से जो आपका फ्रूट तैयार होता है ये होता है आपका फॉल्स फ्रूट।
ये क्या होता है आपका? फॉल्स फ्रूट होता है। ओके जी, तो यहाँ पर एप्पल जो है, सेब जो होता है, सबसे ज्यादा यही क्वेश्चन पूछा जाता है। सेब जो है ये बच्चा आपका बेसिकली फॉल्स फ्रूट है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है इन्हीं ऑप्शन में से आपका कि टमाटो, टमाटर जो है इसका इस्तेमाल हम लोग सब्जी के रूप में करते हैं, बट टमाटर सब्जी नहीं होता, टमाटो इज अ फ्रूट। ठीक है, आप लोग याद रखेंगे कि टमाटर जो है आपका एक फल है, लेकिन हम इसका यूज वेजिटेबल यानी सब्जी के रूप में करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन से तीन आवश्यक तत्व बीज के अंकुरण के लिए जरूरी है? बताइए, इनमें से <clears throat> बीज के जर्मिनेशन के लिए कौन से तीन तत्व जरूरी होते हैं? बीज के अंकुरण के लिए इनमें से कौन से तीन तत्व जरूरी होते हैं? तो देखो सिंपल सी बात है, यदि आपको जर्मिनेशन, जैसे अभी आपका थोड़ा सा बारिश वाला सीजन शुरू हो जाएगा तो आलू प्याज हमारे घर में जर्मिनेट होने शुरू हो जाते हैं। कोई भी चीज जब आपकी जर्मिनेट होती है तो आपने देखा होगा उसमें ग्रीन ग्रीन कलर के कुछ इस तरह से दो हिस्से बाहर की तरफ निकलना शुरू हो जाते हैं। ऊपर वाले हिस्से को हम लोग प्लम्यूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं आपका? प्लम्यूल बोलते हैं। और नीचे वाले को हम लोग रेडिकल बोलते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है प्लांट के रेडिकल या प्लम्यूल दोनों में से किस हिस्से से आपका रूट सिस्टम तैयार होता है और किस हिस्से से आपका शूट सिस्टम यानी कि तना, ब्रांचेज, ये जितनी भी चीजें किससे तैयार होती हैं। तो जो प्लम्यूल होता है ये आपका शूट सिस्टम बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और जो आपका रेडिकल होता है ये आपका रूट सिस्टम बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो वाटर, टेम्परेचर एंड ऑक्सीजन तीनों की ही जरूरत होती है किसी भी बीज को जर्मिनेट होने के लिए। What part of the plant is known as lungs of plant? बताइए, पौधों को, पौधों के किस भाग को हम लोग फेफड़ों के रूप में जानते हैं? पौधों के किस भाग को हम लोग फेफड़ों के रूप में जानते हैं? बताइए जी। <clears throat> तो देखो, फेफड़ों का हमारे शरीर में क्या कार्य होता है? ब्लड के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालना और ऑक्सीजन मिलाना। तो यदि मैं आपसे प्लांट्स की बात करूं, प्लांट्स में इस काम को कौन करती हैं? तो प्लांट्स में इस काम को करती हैं आपकी लीफ। ठीक है, लीव्स जो होती हैं यानी लीफ पत्तियां जो होती हैं ये आपकी बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करती हैं, बेसिकली इनटेक करती हैं और ऑक्सीजन को रिलीज करती हैं। गैसों का आदान प्रदान करने का कार्य किसका है? पत्तियों का है। Oxygen which is liberated during photosynthesis comes from, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मुक्त हुआ ऑक्सीजन गैस कहां से मिलता है? बताइए। जो फोटोसिंथेसिस में जो प्लांट्स आपके ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, फोटोसिंथेसिस में जो प्लांट आपके ऑक्सीजन रिलीज करते हैं वो ऑक्सीजन कौन सा होता है? तो ये ऑक्सीजन होता है जो ऑक्सीजन पेड़ पौधे आपका पानी से लेते हैं, जो ऑक्सीजन पेड़ पौधे आपका पानी से लेते हैं। फोटोसिंथेसिस अकर्स इन, फोटोसिंथेसिस दिन में होता है, रात में होता है या दिन और रात दोनों के ही समय होता है? देखो, एक्चुअल में इसका आंसर होगा कि फोटोसिंथेसिस दिन और रात दोनों में ही होता है, लेकिन आपका एग्जामिनर क्या ठीक मानेगा? आपका एग्जामिनर ठीक मानेगा कि फोटोसिंथेसिस केवल दिन में होता है, है ना। यहाँ पर अगर मान लिया ये किसी भी डिग्री लेवल के, जैसे कि मान लिया आपका प्रोफेसर लेवल पर ये क्वेश्चन पूछा जाए, तो भाई हम इसका आंसर डे और नाइट दोनों लगाएंगे, क्योंकि रात के समय में क्या होता है, जैसे दिन के समय आपके पेड़ पौधे ज्यादा ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इनटेक करते हैं। आपने ये बात सुनी होगी कि कहा जाता है कि रात को पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए, है ना। उसका एक रीजन होता था क्योंकि रात के समय पेड़ पेड़ पौधे जो होते हैं वो आपके कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ऑक्सीजन गेन करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता कि पूरी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, अमाउंट जो होती है आपकी वो वैरी कर जाती है। जैसे दिन में मान लिया 80 और 20 का रेशो है कि 80% ऑक्सीजन और 20% आपका कार्बन डाइऑक्साइड, तो रात में ये रेशो बदल जाएगा। रात में ये रेशो 80% कार्बन डाइऑक्साइड का हो जाएगा, 20% ऑक्सीजन का हो जाएगा। पीपल के पेड़ को लेकर आपने सुना होगा कि पीपल के पेड़ पर भूत रहते हैं, ठीक है। आ, फिर बता बताया गया कि पीपल तो है, पीपल का जो पेड़ है वो तो देवता है, हम उसे देवता की तरह हमने पूजना शुरू कर दिया। तो उसका रीजन सिंपल यही है क्योंकि पीपल का इकलौता ऐसा पेड़ है कि जो रात, और भी है लेकिन हम जितना मतलब नोन है जिस, जिसको हमें बचाना है बेसिकली आपका, कि पीपल जो है वो रात और दिन दोनों के ही समय आपका बेसिकली ऑक्सीजन रिलीज करता है। अमाउंट, मैंने बोला अमाउंट ही रहेगी। जैसे बाकी पेड़ पौधे रात के समय यदि 20% रिलीज करते हैं तो हो सकता है वो 60 या 80% रिलीज करता हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि वो कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल नहीं लेंगे, वो भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज भी करेंगे और इनटेक भी करेंगे, क्योंकि फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया यही कहती है। लेकिन इंडिया में क्या है, science की टर्म आप बताइए किसी को समझ नहीं आएंगी, डराना शुरू कर दो लोगों को, है ना। डर से क्या है भाई, डर के कारण लोगों का इतना बड़ा बड़ा बिजनेस खोल लेते हैं। डर डर का बिजनेस होता है देखा जाए तो ये, है ना, कि लोगों को पहले डराया गया कि भाई भूत रहते हैं इस पर, इसलिए तुम इसे काटोगे तो कोई तुम्हें भूत प्रेत मार देगा ये वो। फिर कहा गया कि नहीं यार चलो अब लोग थोड़े समझने लगे, भूत प्रेत का चक्कर छूट गया, तो फिर हमने उसको धर्म से जोड़ना शुरू कर दिया है, ओके, जिससे कि ताकि हम लोगों की जिंदगी बची रहे, है ना, पेड़ पौधे बचे रहे। तो यहाँ आंसर आपका क्या होगा, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से केवल दिन होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है? निम्न में से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है, बताइए। <clears throat> निम्न में से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है? <clears throat> नहीं देखो, अभी लोग इतने समझदार हो गए हैं कि उनको पता है ऑक्सीजन देते हैं इसलिए हमें नहीं काटना। पहले नहीं होते थे यार, पहले बहुत पेड़ कटे हैं ना, हमने ही काटा है भाई पेड़ों को, अपने आप थोड़ी कट गए हैं। तो सिंपल सी बात है, देखो अब यहाँ पर आपका आंसर होगा फोटोसिंथेसिस, बट ये भी मैं आपको सही इंफॉर्मेशन दे देती हूँ। रूट्स और जो हमारा रूट सिस्टम है और जो हमारा शूट सिस्टम है, दोनों ही फोटोसिंथेसिस करते हैं, लेकिन रूट्स के अंदर जो फोटोसिंथेसिस होता है उसको हम नेगेटिव फोटोसिंथेसिस में काउंट करते हैं, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से <clears throat> इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पर भी आपको आंसर यही लगा के आना है कि जड़ों का कार्य फोटोसिंथेसिस का नहीं होता, ये हम लोग मानते हैं लीव्स का कार्य है। ठीक है, चलिए जी अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें सबसे अधिक और ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की क्षमता होती है? किसमें सबसे अधिक सोलर एनर्जी, सबसे अधिक सौर ऊर्जा को, यहाँ आप लोग लिखेंगे सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलने की क्षमता होती है, तो किसके अंदर होती है? क्लोरेला के अंदर। किसके अंदर होती है? क्लोरेला के अंदर होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Plant which flower which flower only once in a life, plant which flower once in a life. जिन पौधों पर एक ही बार फूल आते हैं वो क्या हैं आपके? मोनोकार्पिक हैं। वो क्या है बच्चा आपके? मोनोकार्पिक हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Plant absorb nutrients through their, पौधे अपना ब्लैंक के माध्यम से पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं। किससे एब्जॉर्ब करते हैं? बिल्कुल रूट से करते हैं। किससे करते हैं बच्चा आपका? रूट से करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Pulses are good source of, pulses are good source of, बताइए pulses are good source of, pulse किसका अच्छा स्रोत होती हैं? तो पल्स के अंदर इनमें से दाल के अंदर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है आपका? प्रोटीन पाया जाता है। पौधों में शर्करा किस रूप में संश्लेषित की जाती है? पौधों में शर्करा किस रूप में संश्लेषित की जाती है? चलिए बताइए, पौधों में शर्करा किस रूप में संश्लेषित की जाती है?
तो सबसे ज्यादा किस रूप में स्टोर करते हैं? सेल्यूलोज के रूप में। किसमें भाई आपका? सेल्यूलोज के रूप में। चलिए, guard cells are present in, guard cell कहां पर प्रेजेंट होती हैं? Guard cells are present in, guard cells आपकी कहां पर प्रेजेंट होती हैं? Guard cells are present in, तो गार्ड सेल्स कहां पर प्रेजेंट होती हैं आपकी? लीव्स में प्रेजेंट होती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। करक्यूमिन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, बताइए करक्यूमिन इनमें से हमें कहां से प्राप्त होता है? करक्यूमिन इनमें से हमें कहां से प्राप्त होता है बताइए। Curcumin is obtained from, curcumin कहां से प्राप्त होता है? बिल्कुल बच्चा, ये कुछ लोग आपस में क्यों बात कर रहे हो तुम लोग? भैया पढ़ लो, पहले ही क्लास आपकी छोटी है आज। तो कहाँ से बच्चा? टर्मरिक से। कहाँ से बच्चा? टर्मरिक से। अब देखो भैया, जितने भी बच्चे हैं आपके जो पेड क्लासेस से जुड़ना चाहते हैं, आप लोगों को सिंपल वेबसाइट को विजिट करना है। अड्डा 247 आप लोग वेबसाइट को विजिट करेंगे, यहाँ पर या एप्लीकेशन पर जाएंगे तो आपको 3 डॉट मिलते हैं। गवर्नमेंट जॉब एग्जाम सेलेक्ट किया हुआ मिलता है, रेलवे पर जाएंगे। RRB ALP का हमारा आपका लेटेस्ट बैच जो है वो आपका 12 तारीख से शुरू हुआ है। वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर आप लोगों को साढ़े चार सौ रुपये में, साढ़े पाँच सौ की जगह यदि आप लोग कोड का इस्तेमाल करेंगे साढ़े चार सौ रुपये में ये बैच मिल जाएगा। बट I prefer railway का महापैक लें, क्योंकि रेलवे के महा पर आपकी, रेलवे के महापैक पर आपकी डबल वैलिडिटी ऑन है। ये बैच आपको ग्रुप डी, एनटीपीसी, ठीक है, आप लोगों को एएलपी, टेक्नीशियन, आरपीएफ, मतलब जो आपकी 1.5 लाख वैकेंसी आने वाली है उन सब के बैचेस आपको ऑटोमेटिक फ्री में मिल जाएंगे। जो भी नए बैचेस आएंगे अगले 2 साल तक सारी टेस्ट सीरीज आपको फ्री में मिलेंगी। सो प्लीज सारे बच्चों को आप लोगों का क्या लेना है, रेलवे का महापैक ही लेना है यदि आप लोग मानते हैं कि मैं आपको एक सही चीज़ का सजेशन देती हूँ। सो प्लीज़ सारे बच्चे जितने भी नए हैं वो सबके सब इस रेलवे के महापैक में एनरोलमेंट करा लीजिए, पढ़ाई शुरू कर दीजिए, क्योंकि और ये रेलवे का महापैक 2 साल के लिए एक हज़ार पचास रुपये में आपको मिल जाएगा। भाई पाँच सौ रुपये एक साल का पड़ा, जिसमें टेस्ट सीरीज, बैच, आपको बहुत सारी क्लासेस सब कुछ फ्री में मिलेगा। आप लोग पढ़ के आराम से लेना, लेकिन कब मिलेगा? जब आप लोग कोड लगाएंगे। कोड नहीं लगाएंगे तो भाई आप लोगों को थोड़ा महंगा पड़ेगा, बाद में आप लोग शिकायत करते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। ओके, तो चलिए भाई, हाँ सारे सब्जेक्ट अविनाश, सारे सब्जेक्ट ही इसमें आपको पढ़ाए जाते हैं, ये सिर्फ science का नहीं है, सारे सब्जेक्ट है, मैथ, रीजनिंग, आपका पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, science, सब कुछ इसमें आपका इंक्लूड है। ओके, तो चलिए भाई अभी दूसरी क्लास का समय हो चुका है, आज थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गई है क्लास। अब आपसे कल साढ़े दस बजे मुलाकात होगी और बहुत सारे रेलवे की कोई भी अपडेट होती है तो मैं आपके और भी सेशन करती हूँ, सो प्लीज़ वो सेशंस भी आप लोग देखा करें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।